हेलो दोस्तों, आज है संडे और संडे को Q&A video आती है। आप सबको पता होगा अगर आप हमारे पुराने व्यूअर हैं तो, अगर आप हमारे चैनल पर ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड हैं तो। सबसे पहले आपको बताऊं कि आज की ये Q&A video special इसलिए होने वाली है क्योंकि इसमें Reused content से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं और उन सभी क्वेश्चन का रिप्लाई मैंने बड़े आसान शब्दों में आज की Video में देना है। और आपको बता दूं कि आप मेरी ये Video क्यों देखेंगे, आपको कैसे ट्रस्ट होगा कि मेरे अंदर इतना नॉलेज है या नहीं है, मैं इनकी Video पर अपना टाइम लगाऊं या ना लगाऊं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि आप मेरे चैनल पर जाकर आप मेरी Reused content वाली Video देख सकते हैं, कितने व्यूज आ रहे हैं, कितने लोगों ने देखा और उसके कमेंट पढ़ सकते हैं। जब आप कमेंट पढ़ते हैं तो आपको 100% विश्वास हो जाता है कि मैं जो बता रहा हूं वो रियलिटी होगी, क्योंकि कमेंट ही ट्रांसपेरेंसी है आपके साथ मेरा जोड़ने का तालमेल। और आपको बता दूं, अगर आपके कोई क्वेश्चन होते हैं तो इस Video के Q&A में नीचे कमेंट में जरूर पूछ लेना, जिससे कि आगे Q&A में मैं आपके क्वेश्चन पिक कर लूंगा। पिछली Q&A video से कुछ क्वेश्चन लिए हैं, कुछ क्वेश्चन मैंने Instagram से लिए और कुछ क्वेश्चन मैंने दोस्तों बहुत सारी Video पर जो क्वेश्चन आते हैं, कंटेंट क्वेश्चन होते हैं, उन क्वेश्चन से पिक किए हैं। आइए मैं एक एक करके सबके रिप्लाई देता हूं। और ये इंटरेस्टिंग इसलिए होने वाला है क्योंकि आपको लॉट्स ऑफ नॉलेज मिलने वाली है इस Q&A video से। एक्चुअली क्या है ना कि आप लोग अगर छोटे चैनल देखकर किसी को सब्सक्राइब नहीं करते तो वो गलत है। आप लोग नॉलेज को देखो, क्योंकि बड़े बड़े क्रिएटर भी छोटे छोटे क्रिएटर की Video देखकर नॉलेज लेते हैं और अपने चैनल पर Video अपलोड करते हैं। यहां पर पहला क्वेश्चन है अब्दुल्ला अरकानी का, Reused content वाला Video एडिट कर ब्लर कर देने से क्या चैनल मोनेटाइज होगा? देखिए, YouTube कहता है कि जब आपके चैनल पर हम Reused content भेजते हैं तो आपके चैनल पर हमें कोई वैल्यू नहीं दिखती है, इसीलिए हम Reused content भेजते हैं। अब अगर आप ब्लर कर देंगे अपनी Video को तो उस Video में आपकी क्या वैल्यू रहेगी, मुझे ये बताइए। उस Video को आप इसीलिए ब्लर कर रहे हैं ना क्योंकि आपका वॉच टाइम कम ना हो। तो एक काम कर सकते हो कि आप ब्लर ना करो, आप उस Video को मोनेटाइजेशन अप्लाई करने के बाद प्राइवेट कर दो। ज्यादा परसेंट चांस है, मतलब 80% चांस है आपका चैनल मोनेटाइज हो सकता है। अगर आप ब्लर कर देंगे तो 100% मैं कह सकता हूं मोनेटाइज नहीं होगा आपका कंटेंट, चाहे आप जितनी मेहनत कर लें। तो आपको ब्लर नहीं करना है, अप्लाई करने के बाद प्राइवेट कर देनी है। एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे चैनल मैंने मोनेटाइज कराए हैं प्राइवेट Video करवा के, आपको बता रहा हूं। यहां पर अन्वय वी का क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन इन्होंने पूछा, भाई जब हम दूसरे के Video डाल के एडिट करके यूज करेंगे लेकिन कौन सा लाइसेंस हमें चूज करना होगा, यूट्यूब स्टूडियो पर स्टैंडर्ड लाइसेंस या क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस, प्लीज बताओ। और दूसरा क्वेश्चन पूछा है कौन सा लाइसेंस रखना होगा। दोनों क्वेश्चन सेम ही है। तो इनके जो दोनों क्वेश्चन, इन्होंने दो Video मेरी देखी और दोनों पर कमेंट किया है। मैं आपको बता दूं, मेरे प्यारे दोस्त, आपने कमेंट किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अब आपको बता रहा हूं कि क्रिएटिव कॉमन या स्टैंडर्ड लाइसेंस दोनों क्यों रखना चाहिए। देखिए, क्रिएटिव कॉमन का मतलब यह होता है कि आपने जो Video अपलोड की है वो दूसरे को ऑथोराइज करते हैं कि वो भी अपलोड कर ले, उसको आप कॉपीराइट फिर नहीं दे सकते हैं अगर क्रिएटिव कॉमन करके अपलोड की है। स्टैंडर्ड लाइसेंस का मतलब होता है कि मेरा खुद का है, मैं आपको कभी भी कॉपीराइट दे सकता हूं। तो दोनों आपके ऊपर है, आप जो करना चाहे कर ले। क्रिएटिव कॉमन का मतलब है कि आप कॉपीराइट नहीं देंगे और आप स्टैंडर्ड रखते हैं तो कॉपीराइट दे सकते हैं इन फ्यूचर आगे चलकर। तो कभी भी किसी की Video यूज करो तो क्रिएटिव कॉमन वाली ही यूज करो, लेकिन यूज करने का मतलब यह नहीं है कि सीधा उन्हीं की Video उठाकर अपने चैनल पर अपलोड कर दो, ऐसा नहीं। आपको अपनी वैल्यू प्रोवाइड करनी होगी उस Video में, तभी आपके चैनल पर अच्छे खासे रिस्पॉन्स आएंगे, रीयूज्ड नहीं आएगा। यहां पर थर्ड क्वेश्चन है पंकज कुमार का, अपनी वॉइस होना जरूरी है क्या? ये पूछ रहे हैं कि Video के अंदर अपनी वॉइस होना जरूरी है। मैं तो कहता हूं यूट्यूब पर Video बनाना भी जरूरी नहीं है मेरे भाई, क्यों बना रहे हो पंकज कुमार? लेकिन आपको बता दूं, अगर यूट्यूब पर आए हो, मेहनत कर रहे हो, तो प्लीज बी वेरी कंसिस्टेंट रहो और प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है अपना वैल्यूएबल कंटेंट अपलोड करो, जितना ज्यादा कर सकते हो वैल्यूएबल कंटेंट अपलोड करोगे, बेनिफिट आपको बहुत मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर है पंची ए का, सर जी 2 कॉपीराइट आई है मेरे चैनल पर, क्या करूं? मैंने अपनी Video डिलीट कर दी है, अब बताओ क्या करूं? देखिए, जब भी कभी भी कॉपीराइट आपके चैनल पर आए तो आपको Video डिलीट नहीं करनी है, आप सबको पता है। अगर नहीं पता तो जान लो कि Video डिलीट नहीं करनी है कॉपीराइट आने के बाद, क्योंकि एक चांस होता है कि आपके चैनल से कॉपीराइट हट जाए, लेकिन अगर आप Video डिलीट कर देते हैं तो आपके चैनल से कॉपीराइट नहीं हटता है। तो इसलिए आपको बता रहा हूं, कॉपीराइट आने के बाद अगर Video डिलीट कर दी है तो आप कुछ नहीं कर सकते, वेट करिए 90 दिन तक, 90 दिन बाद आपका कॉपीराइट हट जाएगा। और उसके बाद फिर आगे से ध्यान रखना कि किसी का कॉपीराइट कंटेंट यूज ही ना करें जिससे कॉपीराइट आए अपने चैनल पर, राइट। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन है मोटिवेशनल आशीष का, को कॉपीराइट बैकग्राउंड Video लगाने से मोनेटाइज को कॉपीराइट Video लगाने से मोनेटाइज पर कोई फर्क पड़ता है क्या? देखिए मोटिवेशनल आशीष, मैं आपको बताऊं कि आप कॉपीराइट बैकग्राउंड लगाने से फर्क नहीं पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो बैकग्राउंड ही ना हो चैनल पर, आपकी अपनी आवाज भी हो। अगर आप अपनी आवाज के साथ में बैकग्राउंड लगाते हैं, जैसे कि आप मेरी इस Video को देख रहे हैं, इस Video पर मेरी बैकग्राउंड वॉइस चल रही है, लेकिन मेरा ओरिजिनल कंटेंट क्या है, मैं बोल रहा हूं, ये मेरा वैल्यूएबल कंटेंट है जो आप देख रहे हैं। बैकग्राउंड पर आपका फोकस नहीं जा रहा, आपका फोकस मेरे कंटेंट पर जा रहा है, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं होती। वैसे ही आप भी अपने चैनल पर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर ABCD का, बिना फेस दिखाए वॉइस ओवर दे सकते हैं क्या, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा ना? देखिए बिना फेस दिखाए आप वॉइस ओवर दे सकते हैं, लेकिन एक क्लियरिटी होनी चाहिए, आपके वॉइस ओवर में लगना चाहिए कि आपका कंटेंट है, वॉइस चेंजिंग नहीं करना है, वॉइस चेंजर का यूज नहीं करना है, किसी ऐप से आपको वॉइस नहीं बनाकर डाल देना है।
आपका अपना ओरिजिनल आवाज हो। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं, ऐसा लग रहा है ना कि मैं वॉइस ओवर कर रहा हूं, तो ऐसे ही आपको अपने चैनल पर अपलोड करना, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर पिक करता हूं, शॉर्ट्स में सिर्फ NCS no copyright song या YouTube library song use कर सकते हैं? देखिए इनका क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, लेकिन मैं आपको बताऊं शॉर्ट Video जब बनाओ तो मेरा तो आपको रिकमेंड है कि आप अपनी आवाज में ही Video बनाओ। फैक्ट का चैनल बना लो आप, और भी किसी तरीके का बना लो, जैसे कि A2 motivation sir बनाते हैं Video, आपने देखा होगा। एक है इन्फो 24 करके एक चैनल है जिस पर शॉर्ट Video बनाते हैं, जो जान पहचान का ही है, अपने सैनी जी हैं, और उस टाइप की Video बनाओ कि आपकी आवाज बहुत ज्यादा जरूरी है किसी भी Video में। अगर आप अपनी Video बनाते हैं, कोई भी Video हो, आवाज मस्ट इंपॉर्टेंट है। आवाज नहीं है तो फेस डालना जरूरी है, अगर फेस डालते हो तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं CKM movies का, मिस्टर पंडा का Video कैसे मोनेटाइज हुआ। देखिए मैंने एक Video बनाया था कुछ दिन पहले और उस पर मैंने एक चैनल का बारे में बताया था, मैंने उस पर एक चैनल के बारे में बताया था, मिस्टर पंडा एक चैनल है और इनका चैनल मोनेटाइज है। देखिए मिस्टर पंडा का चैनल इसलिए मोनेटाइज है क्योंकि वो बहुत ज्यादा क्रिएटिविटी करता है अपनी Video में। आप भी उसी टाइप से अगर क्रिएटिविटी करके चैनल पर Video अपलोड करते हैं, मैं गारंटी ले सकता हूं आपका चैनल मोनेटाइज होगा। और मैंने कराए भी हैं, मिस्टर पंडा का तो ऑलरेडी चैनल मोनेटाइज था और भी बहुत सारे चैनल मोनेटाइज कराए हैं। और क्यों कराए? क्योंकि उस टाइप की Video यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। आप छोटी छोटी क्लिप यूज कर करके, मिक्स कर करके, मिक्स कंटेंट डाल डाल के बढ़िया सा मिक्स किया। और जैसे देखो आपको अगर किसी वेजिटेबल को बनाना है तो उसमें क्या डालना होगा, अच्छा वेजिटेबल बनाने के लिए आपको उसमें सारे मसाले, सारी चीजें डालकर अच्छा सा कंटेंट, मतलब अच्छा सा वेजिटेबल तैयार करना होगा ना। तेल, मिर्च, मसाला, नमक सब कुछ बढ़िया बढ़िया टाइम टू टाइम सब अपने अकॉर्डिंग ही डालना है। ये नहीं कि कहीं नमक ज्यादा कर दिया, तेल कम कर, ऐसा नहीं, सब कुछ मिक्स करके डालना है। वैसे ही मिस्टर पंडा करता है, एकदम बढ़िया से एक लाइन है जिस लाइन को पार नहीं करता है और अच्छे से कंटेंट बनाकर अपलोड करता है। आप भी छोटे छोटे क्लिप यूज कर सकते हैं मिस्टर पंडा का चैनल देखकर, लेकिन ये नहीं कि मिस्टर पंडा के जैसे ही Video बना दो तो आपका नहीं होगा, क्योंकि उसका ऑलरेडी चैनल मोनेटाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर पिक करते हैं डेली कड़क न्यूज का, bro help news world news की कैटेगरी में रखे चैनल। देखिए न्यूज किस कैटेगरी में रखे चैनल ये कह रहे हैं। न्यूज की कैटेगरी जो है ऑलरेडी यूट्यूब बता चुका है, न्यूज एंड पॉलिटिक्स, उसमें आप अपने चैनल को, अपनी Video को रख सकते हैं अगर आप न्यूज से रिलेटेड Video बनाते हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतीक कोतवाले का, हेलो सर प्लीज रिप्लाई, क्या प्लोटोगोन स्टोरी ऐप से एनिमेशन Video बनाकर यूट्यूब पर अपलोड करें तो मोनेटाइज हो जाएगा? Please reply. देखिए प्लोटोगोन ऐप से आप Video बना सकते हैं, लेकिन डिपेंड ये करता है कि आप उस कैरेक्टर के पीछे अपना वॉइस ओवर दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। अगर अपना वॉइस ओवर दे रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, किसी भी ऐप से कोई भी Video बनाइए। और आप अपने अच्छे के लिए मत बनाओ, अपने आप को अच्छा दिखने के लिए मत बनाओ कि मेरे को पसंद आ रहा है, नहीं, आपके व्यूअर को पसंद आना चाहिए। जैसे ये Video मैं बना रहा हूं तो मैं आपको ध्यान में रखकर बना रहा हूं कि आपको इस Video में क्या क्या चीजें पसंद आएंगी, क्या क्या टॉपिक आपको चाहिए। मेरे को क्या चाहिए वो फर्क नहीं पड़ता, आपको क्या चाहिए वो फर्क पड़ता है। वैसे ही आप अपने व्यूअर के लिए अगर अच्छा करेंगे तो आपको व्यूज के लिए, सब्सक्राइबर के लिए रोने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट Video है यहां पर निबिर साइकिया का, किसी को अगर फेस दिखाने में प्रॉब्लम है तो वॉइस ओवर विथ डिस्क्रिप्शन और सोशल मीडिया लिंक्स देकर मोनेटाइज कर सकते हैं। Tell me answer me. Yes definitely आप मोनेटाइज कर सकते हैं अगर आप वॉइस ओवर करते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक काम करना होगा कि अपने सोशल मीडिया में आपको अपनी फोटो या कुछ भी पोस्ट करते रहना टाइम टू टाइम, जिससे कि यूट्यूब अगर चेक करे तो उसे लगे कि ये आपका ही कंटेंट है और किसी और का नहीं कंटेंट है, राइट। ये चीज ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है NRM का YouTube, do YouTube look after shorts video for monetization. ये कह रहे हैं कि जब यूट्यूब को मोनेटाइजेशन के लिए भेजते हैं तो क्या यूट्यूब शॉर्ट Video देखता है? यस डेफिनेटली देखता है। और शॉर्ट Video पर अगर आपने फोटो, Music और Video किसी का जोड़ जोड़ कर Video बनाकर अपलोड कर दिया है, सब्सक्राइबर गेन कर लिया, मोनेटाइज नहीं होगा आपका चैनल। बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जिनका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ, यही गलती कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीदू टेक्निकल का, भाई प्लीज सेलेक्ट my question. भाई मैं बड़े रोस्ट चैनल की Video डाउनलोड करके अपनी वॉइस डालता हूं तो क्या चैनल मोनेटाइज होगा? देखिए आप बड़े रोस्ट की कंटेंट उठाते हैं, देखो एक तो पहला मैं आपको बता दूं, रोस्ट जो Video बनाते हैं वो ऑलरेडी किसी और का कंटेंट उठाते हैं, आप रोस्ट वालों का कंटेंट उठाते हैं, चलिए कोई बात नहीं, आप उठाते हैं, आप अच्छा कर रहे हैं, करते रहिए, लेकिन आप अपने फेस को भी दिखाइए, साइड में फेस दिखाइए और उसके बाद आप Video बनाते जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। लेकिन अगर आप फेस नहीं दिखाएंगे तो आगे चलकर दिक्कत हो जाएगी, Reused content में आप फंस जाओगे, ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमेजिंग फिशिंग का, sir copyright free music, copyright free video upload करने से चैनल मोनेटाइज होगा? देखिए अगर आप सिर्फ और सिर्फ कॉपीराइट Music और copyright free copyright music, free copyright video दोनों मिक्स करके अपलोड करना चाहते हैं, ना अपनी वॉइस देना चाहते हैं ना फेस देना चाहते हैं, तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा अगर आप ये काम करना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप वॉइस ओवर डालें, अपना फेस डालें और ये दोनों Video मतलब free copyright music, free copyright video use करके क्रिएटिव Video बना सकते हैं, तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। मतलब कि आप अगर अपनी आवाज के साथ में ये फ्री वाले जो चीज मिलते हैं इसको यूज करेंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखना। नेक्स्ट Video है टेंगरॉक एडिट का, reused content Video को डिलीट करना चाहिए या प्राइवेट, फुल डिटेल में Video बनाएं। देखिए फुल डिटेल में इसकी Video मुझे नहीं लगता कि इतना नीड है, मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर आप प्राइवेट करके अपने चैनल को मोनेटाइज करते हैं, आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है, तो आपको एक काम करना होगा, कि आपके चैनल पर क्या है ना कि प्राइवेट जब आप करते हैं और channel monetize हो जाता है तो उस Video को आप पब्लिक नहीं करें। अगर पब्लिक करेंगे तो आपके चैनल पर फिर से reused content आ जाएगा, राइट। ये काम आपको करना, ये गलती नहीं करनी कि प्राइवेट करने के बाद फिर पब्लिक कर दोगे, क्योंकि प्राइवेट इसीलिए कराया ना कि आपका channel monetize हो जाए। अगर प्राइवेट नहीं करोगे तो मोनेटाइज नहीं होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इतने सारे क्वेश्चन मैंने पिक किए थे जो कि 15 से ज्यादा क्वेश्चन थे आप लोगों के। आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन जरूर रहा होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, कुछ आपके मन में डाउट होगा यूट्यूब से रिलेटेड। आप अगर अभी 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचे हैं, अगर आप 500 सब्सक्राइबर तक पहुंचे हैं, या फिर आप चैनल मोनेटाइजेशन के रिगार्डिंग पता करना चाहते हैं, आपका channel monetize नहीं हो रहा है, परेशान है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं नीचे। और आपको बता दूं, हमारे पास पेड सर्विस अवेलेबल रहती है। जैसे कि हम सबको पेड सर्विस नहीं देते हैं, जब हमें लगता है कि आपके चैनल के लिए नीड है, आपको जरूरत है, क्योंकि आगे चलकर आप अच्छा काम कर पाएंगे और आप ग्रो कर पाएंगे, लेकिन आपको अभी जरूरत है, तो हम आपको प्रोवाइड करते हैं। वो पेड सर्विस में क्या होता है कि हम आपके चैनल को प्रॉपर देखते हैं और देखने के बाद प्रॉपर आपके चैनल को मोनेटाइज कराने में पूरी पूरी मदद करके आपके चैनल को मोनेटाइज कराते हैं। तो अगर आप पेड सर्विस लेना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर देना। Instagram पर जब डीएम करोगे तो आपको रिप्लाई 24 घंटे तक मिल जाएगा, और कभी कभी टाइम लग जाता है तो थोड़ा सा पेशेंस रखना जब आप कमेंट करें या फिर जब आप मुझे Instagram पर मैसेज करें। और दोस्तों आपको बताऊं, अगर आप हमारी Video को फॉलो करते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम कभी भी नहीं होने वाली है, इस बात को ध्यान में रखना। लेकिन आपको जब प्रॉब्लम हो जाए, आप समझ नहीं पा रहे क्या कैसे करना है, तो आप इजीली यही मेथड है कि आप हमसे संपर्क करें और हम आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करा देंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये Video हमारी पसंद आई होगी। Video अगर पसंद आई है तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for join us.